इरान युद की टैंशन के बीच तुर्की के राश्रपती ने नेतनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का ऐलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनन की तरफ से हेजबुल्वा द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कबरें यहां पर देखिए तबाह हो गई है एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वज़े से तबाही का जो मंजर है और आप देख सकते हैं यहां पर देखिए जैसे बं के धमाकों के साथ बैरूत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकिट की बौचार से तलेवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से घाड़ी में खेमें बदल रहे है इसराइल के खिलाफ मोस्ट पाउफुल गुरूप बन रहा है उस गुरूप में होड ये लगी है कि जल से जल इरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिए जहां तुरकी नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुरकी के किलर कमांडो अक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अरदुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेशमंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वर्जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादत अपिशन तस्वीरों में है तेहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान ने सौधी अरब को साध लिया है क्या खाड़ी के सभी पावरफुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है सौधी ग्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से वाट एंशन कम करने का वादा भी किया है सौधी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाड़ी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क सौधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बच्चना मुश्किल होगा वज़े ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ल्ड में फूट डालकर खुद को खलीफा साबित करने में लगा है एसराइल मेजली मि गरुष्में रूंचेलिक जिन अजलड़ा आके रुछियर इसराइल में एलाडरी आप नेयों है उतना है रुप आतिने युरू जारले जायिन बार्राइलार घृट इसराइल चाट्राइलों एसा जर्दियर को भी आ मैं इस वक्त इसराइल लिबनान के बॉर्डर के बहुत करीब एक गाउं में हूँ जहां आठ अक्टूबर को दो पहर एक बजे एक साथ कई दरजन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं छोटे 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 छेद यहां पर हुए हैं हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर ये देखिए सामने की जो बिल्डिंग है उस पर रॉकेट गिरा था और उसकी वज़द से दिवारें काली पड़ गई हिजबुल्ला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इसराइल पोसिस की आलन बिल्डिंगेट की 5030 वी बिटालियन के साजट मेजर रोनी गनिजाते हिजबुल्ला के हमले में मारे हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुल्ला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुल्ला के दो कमांडर मार डाले है जिसमें एक एहमद मुस्तगा अलहाज अली और दूसरा मुहम्मद अली हमदान बताये गया यहां की धार्मिक मान्यता के मुताबिक उनको भी शांती नहीं और आप यहां पर देखिए कि यह पूरा कबरिस्तान टूटा फूटा यहां पर देखिए यह गवाही दे रही हैं तस्वीरें कि लोग जो हैं वो यहां पर अपने प्रियजनों को देखने आ रहे हैं लोग यहां पर लगातार जो अटेक हुआ है रॉकेट से उसको देखने आ रहे हैं। तबाई को हिजबुल्ला के मिलिटरी आपरेशन का चीफ बनाए गया है। में परास्त करना हिजबुल्ला तो क्या। कैई देशों के भूते की बात नहीं। ब्राउन यूनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है। कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये हैं। देके हत्यारों के आपूर्ती में लगबग 57,000 तोफ खाने के गोले, तोफों के लिए 36,000 राउंड गोला बारू, 20,000 M4A1 राइफले, 14,000 अंटी टैंक मिसाइले और 8,700 MK 82 500 पाउंड बंब शामिल हैं। इसराइल के लडाकू जैट हो या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे हैं। इसराइल के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है। अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में हैं, हर तरफ से हैं, चाहे हत्यार हो, चाहे बाहूबल हो, चाहे आटम बम हो, इसराइल को जिसकी जरूरत होगी सूपर पावर वो देगा, लेकिन युद्ध में कभी इसराइल को जुकने नहीं देगा। अमेरिका की यही गारंटी नितन्याहू को सभी दुश्मनों से भिढने की पावर देती है। सूपर पावर का इसराइल के साथ खड़े रहना उसकी जीत और वजूत दोनों के लिए जरूरी भी है। वन्ना बारूत के धेर पर बैठे इसराइल को इरान और तुर्की जैसे द अभी को चौका दिया था। तब से दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचैन है कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है। अब लगभग नौ दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है जो इरान के ताबूत में आकरी कील साबित हो सकती है। इरान पर इसराइल बहुत बड़ा हमला करनी जा रहा है और उसकी तयारी पूरी हो चुकी है। एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइल इंदाग कर दुनिया को चौका दिया हो। लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हिजबुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है। इसरा अमेरिकी राष्टपती बाइडन से 50 मिनट तक बाच्चीत कर चुके हैं। इधर इसराइल के रक्षा मंतरी यौफ गैलेंट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है। जिसने पूरे मिडल इस्ट में हलकम मचा कर रख दिया है। दावा किया जा रहा है कि इसराइल के इ इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उल गई है। ज़रा देखे इसराइल के रक्षा मंतरी यौफ गैलेंट ने क्या कहा है। का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है। सूत्रों की माने तो इसराइल इरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है। माना जा रहा है कि ये हमले इरान के अर्थविवस्ता को गहरा नुक्सान पहुंचाने क इसके अलावा इसराइल इरान के परमानु ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है लगबग 100 घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानु परिक्षन किया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिचले 120 घंटे में एरान में आयब हुकम और परमानु बंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है इसलिए बाइडन और नेतनियाहू ने 50 मिनट तक पून पर बाच्चीत के दौरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाईल हमलों का जवाब जबरदस तरीके से दिया जाएगा बहले ये कियास लगाए जा रहे थे कि अमेरिका इसराइल पर तबाव बना चुका है कि वो इरान के परमानु ठिकानों को तबाव नहीं करेगा लेकिन जब से अमेरिका को खूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम कियाड में एटमी परिक्षन ही किया है तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके एटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी जंडी दे चुका है ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे हैं अब ये भी जान लीजे कि इरान ने 5 अक्तूबर को क्या किया था इसराइल के साथ बढ़ते संगर्ज के बीच 5 अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवरता का भुकम दर्ज किया गया भुकम का केंद्र कथित तोर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिगिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है ऐसे अब दावे किया रहे हैं भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अटकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का परिक्षन किया है दावों के मताबिक भुकम का केंदर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था बुकम के दोरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती हैं ये लहरे वैसी नहीं थी ये लहरे वैसी थी जैसी न्यूकलियर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है इसलिए दुनिया भर के रक्शा एक्सपर्स और विज्ञानिक ये दावा कर रहा है कि इरान ने परमानु परिक्षण किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने अटम बम का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुंदर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था तो उस वक्त इरान की हाइबर सॉनिक मिसाइल पते बन और पते टू ने इसराइली सेहने ठिकानों को काफी नुकसान पहुचाया था उस वक्त इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट सिलिंग सभी इरानी मिसाईलों को रोक नहीं पाये थे लेकिन इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि इरान का मिसाईल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं ज़रा देखे इसराइल डिफेंस कोर्स की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट क्या कह रहे हैं खबरों के मताबिक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 के कमांडर्स से बातचीत किये दावा किया गया है कि इरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने बनाया है इसके लावा आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने इरान के टॉफ कमांडर पर हमले का प्लैन बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का नित्रित किया था खबरे ये भी है कि IDF की खूफिया यूनिट 9900 का वार प्लान इतना जबरदस्त है कि इसराइल के रक्षा मंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ, कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उकता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमिटर गूरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोके मुठा सकता है इसराइली मीडिया के मुटाबिक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले पांच से दश सालों में इसराइल का वजूद ही मिठ जाएगा और अगर इसराइल एरान को तभा कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिली स्ट में सूपर पावर बन जाएगा